जय हिंद दोस्तों, आज से हम शुरू कर रहे हैं computer vishay का complete lecture series. यह पूरा lecture लगभग 10 से 15 वीडियो में होंगे जो आपके प्रतियोगी परीक्षाओं जैसे कि IAS, PCS, SSC, CDS, railway, banks इत्यादि के लिए उपयोगी होंगे। इसके अलावा जिन लोगों ने आज से पहले computer vishay पर उतने गंभीरता से ध्यान नहीं दिया था, वैसे अभ्यर्थियों के लिए भी यह काफ़ी लाभदायक होगा। तो चलिए दोस्तों, पहले हम ब्रीफली एक बार देख लेते हैं कि इस lecture में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे What is computer, एकदम सामान्य शब्दों में computer क्या है। उसके बाद है Components of computer, इसके घटक क्या-क्या हैं। आगे है Characteristics of computer, computer system की विशेषताएं। Limitation of computer, computer की सीमाएँ क्या है। Application of computer, computer के अनुप्रयोग क्या है। आगे है Impact of computerization, computer के आने से आखिर क्या बदलाव हुए हैं। और अंत में है Computer literacy, यानी computer साक्षरता क्या है। इन सारे सवालों के जवाब आपको इस lecture के दौरान मिल जाएँगे। तो आप बिल्कुल ध्यान से इस lecture को देखिए, क्योंकि इसी lecture पर आधारित आपको एमसीक्यू सीरीज के भी वीडियो मिलेंगे। वहां आप प्रश्नों को अटेम्प्ट कीजिएगा। इसके बाद पूरी उम्मीद है कि इस अध्याय से आपके प्रश्न बिल्कुल भी नहीं छूटेंगे। तो चलिए दोस्तों, lecture की शुरुआत करते हैं। What is computer? देखिए, आज के इस मॉडर्न परिवेश में शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जिसने computer कभी नहीं देखा होगा। हम अपने दिन भर के कार्यों में कोई ना कोई कार्य ऐसा जरूर होता है जो computer पे ही आधारित होता है। तो देखिए, computer शब्द की उत्पत्ति ना ग्रीक भाषा से हुई है। अब ये ग्रीक भाषा क्या है, आइए इसे समझते हैं। दरअसल ये प्राचीन यूनान की भाषा थी जो वहाँ के लोग बोलते थे। बाद में इसकी लोकप्रियता इतना ज़्यादा बढ़ गई कि ये रोम की आधिकारिक भाषा भी बन गई थी। अच्छा, हम ये अक्सर सुनते हैं कि हमारे यहाँ के बहुत सारे शब्द ग्रीक भाषा से लिए गए हैं, जैसे बायोलॉजी, जूलॉजी, गैलेक्सी इत्यादि। आखिर ऐसा क्यों था? दरअसल उस समय ना तकनीकी क्षेत्रों में ग्रीक भाषा की श्रेष्ठता बहुत ज़्यादा थी, इसलिए बहुत सारे शब्दों को अडॉप्ट कर लिया गया। बहरहाल, computer शब्द की उत्पत्ति कंप्यूट से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना, और सामान्य शब्दों पे computer का भी यही अर्थ होता है, गणना करने वाली मशीन या यंत्र, या फिर इसे संगणक भी कहा जाता है। और अगर आप इसे परिभाषा के रूप में जानना चाहते हैं तो ये परिभाषा ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी से ली गई है। आप चाहें तो इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। Computer एक स्वचालित या ऑटोमेटिक मशीन है जो अनेक प्रकार के तर्कपूर्ण गणनाओं के लिए प्रयोग किया जाता है।
अब आइए computer के बुनियादी या बेसिक कार्य क्या हो सकते हैं, इसे समझ लेते हैं। तो एक computer डाटा को इनपुट के रूप में स्वीकार करता है। अब ये डाटा क्या है, इसे समझते हैं। डाटा ना केवल एक रिप्रेजेंटेशन है, यह कच्चे तथ्यों और सूचनाओं का संकलन होता है, जिसका अपने आप में कोई सार्थक मतलब नहीं है। लेकिन इसी को जब हम प्रोसेस कर देते हैं ना तो ये सूचना में बदल जाता है। तो computer डाटा को इनपुट के रूप में स्वीकार करता है, फिर दिए गए निर्देशों के अनुसार प्रोसेस करके उसे सूचना में बदल देता है। फिर उस सूचना को भविष्य में उपयोग के लिए स्टोर भी करता है, या आप चाहें तो उस सूचना का आउटपुट भी ले सकते हैं। आइए इसके बाद Components of computer या computer सिस्टम के घटक क्या हैं, इसे समझते हैं। तो इसके घटक हैं हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर तथा डाटा। जी हाँ, डाटा भी इसके घटक होते हैं। आइए इसे एक एक करके समझते हैं। हार्डवेयर, देखिए यह computer का फिजिकल पार्ट है जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं। वहीं सॉफ्टवेयर अनुदेशों तथा प्रोग्रामों का समूह है जिसके अनुसार computer कार्य करता है, इसे हम छू नहीं सकते हैं। इसके बाद है डाटा। देखिए डाटा को हमने पहले ही समझ लिया था, यह अव्यवस्थित कच्चे तथ्यों तथा सूचनाओं का संकलन है जिसका अपने आप में कोई सार्थक मतलब नहीं होता है। हालांकि सामान्यतः डाटा दो प्रकार के होते हैं। पहला न्यूमेरिकल या संख्यात्मक डाटा, जैसे कि दो, चार, छः, आठ इत्यादि। और दूसरा होता है अल्फा न्यूमेरिक या चिन्हात्मक डाटा, जैसे कि कोई अक्षर या कोई चिन्ह इत्यादि। अब देखिए इन सारे तर्कों का एक बहुत ही सुंदर निष्कर्ष है। अगर हार्डवेयर computer का शरीर है ना, तो सॉफ्टवेयर उसकी आत्मा है। आप जानते हैं, आप शरीर को छू सकते हैं, देख सकते हैं, वहीं आत्मा को आप छू नहीं सकते हैं। इसी प्रकार हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का भी संबंध होता है। और सबसे अच्छी बात है कि दोनों एक दूसरे के बिना निरर्थक होते हैं, दोनों का होना जरूरी है। आइए आगे बढ़ते हैं और समझने का प्रयास करते हैं characteristics of computer. Characteristics of computer या computer सिस्टम की विशेषताएं क्या हैं, आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहला है गति या स्पीड। शायद आप जानते होंगे कि एक सुपर computer एक सेकंड में लाखों करोड़ों जटिल गणनाएं हल कर सकता है। आप सोच के देखिए कि इनकी गति कितनी अधिक होगी। वैसे computer की गति को M I P S million instruction per second में मापते हैं। आप इसे प्रोसेसर की गति से बिल्कुल भी कंफ्यूज मत कीजिएगा, क्योंकि प्रोसेसर की गति को हम हर्ट्ज में मापते हैं, वहीं computer की गति को मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में मापते हैं। आगे है स्वचालित या ऑटोमेटिक। देखिए अगर आपने एक बार कमांड दे दिया तो यह बिना रुके थके चलती रहेगी। साथ ही इसमें मानवीय हस्तक्षेप की संभावना भी नहीं के बराबर होती है।
आगे है एक्यूरेसी या त्रुटि रहित कार्य। देखिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि एक computer कभी भी कोई गलती नहीं कर सकता है। ऐसा हो सकता है जब या तो आपका computer वायरस से ग्रसित हो या कोई प्रोग्रामिंग एरर आ गया हो, लेकिन फिर भी इसके चांसेस निन्यानवे प्रतिशत सामान्यतः नहीं के बराबर होते हैं। तो यह कहा जा सकता है कि एक computer एक्यूरेसी के साथ सही परिणाम देने में सक्षम होता है। आगे है अस्थायी भंडारण क्षमता या परमानेंट स्टोरेज कैपेसिटी। देखिए, computer ना इलेक्ट्रॉनिक तरीके से सूचनाओं को संग्रहित करता है जो लगभग चिरस्थायी हो जाते हैं। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। आप शायद कभी बचपन में अपने दादा या दादी जी के साथ पोस्ट ऑफिस गए होंगे। तो आपके दादा या दादी जी क्या करते हैं, उस पोस्टमास्टर को बोलते हैं कि मुझे कुछ पैसे निकालने हैं और अपना पासबुक दे देते हैं। अब वो पोस्टमास्टर उस पासबुक को दस मिनट तो पढ़ के समझने में लगाते हैं कि उन्होंने इससे संबंधित रजिस्टर को कहाँ रखा था। फिर वो अलमारी के ऊपर से एक लाल रंग के कपड़े में लपेटी हुई गठरी हैं और काफ़ी देर के बाद अंततः उन्हें पैसे देते हैं। लेकिन अब क्या है, अब आप जाइए, आपको केवल आधार नंबर देना है, अपना बायोमेट्रिक देना है और यकीन मानिए बस आपका सारा काम हो गया। तो ये फ़ायदा होता है अस्थायी भंडारण क्षमता का। इसके बाद है विशाल भंडारण क्षमता या लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी। देखिए, computer के माध्यम से ना हम इंटरनल तथा एक्सटर्नल तरीके से लगभग असीमित भंडारण कर सकते हैं। इसके बाद है जल्द निर्णय लेने की क्षमता या क्विक डिसीजन। मान लीजिए अगर आपने 100 पेज प्रिंट करने का कमांड दिया है तो वह पहला पेज प्रिंट करने के बाद बाकी निन्यानवे प्रिंट में अपने क्विक डिसीजन के हिसाब से लगातार काम करते रहेगा। आगे है विविधता या वर्सटैलिटी। आप computer पे विभिन्न प्रकार के कार्य एक साथ कर सकते हैं। इसके बाद है पुनरावृत्ति या रिपीटेशन। देखिए, computer एक ही तरह के कार्य बार-बार और समान विश्वसनीयता से लगातार कर सकता है। आगे है स्फूर्ति या एजिलिटी। देखिए, computer को आप एक घंटा चलाइए, पाँच घंटा चलाइए या चौबीस घंटा चलाइए, उचित व्यवस्था में चलाने से किसी भी तरह का कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। यह थकान से परे है और आपको हर बार समान क्षमता से परिणाम देता है। इसके बाद है गोपनीयता या सिक्रेसी। अगर आपने डाटा को पासवर्ड, बायोमेट्रिक या किसी अन्य तरीके से सुरक्षित रखा है तो यकीन मानिए ये आपकी गोपनीयता को लगभग शत प्रतिशत मेंटेन करके रखता है, जब तक कि समान पासवर्ड या बायोमेट्रिक से एक्सेस न किया जाए। इसके बाद है कार्य की एकरूपता या यूनिफॉर्मिटी ऑफ। मान लीजिए आपने एक ही तरह के 2000 डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करने का निर्देश दिया है, तो आपको दो के 2000 डॉक्यूमेंट्स में सारे डेटा एक ही मिलेंगे, किसी भी तरह का कोई टेम्परिंग नहीं दिखेगा। इसके बाद है विश्वसनीयता या रिलायबिलिटी। देखिए, आपको computer से हमेशा भरोसेमंद परिणाम मिलते हैं। इसके बाद है कागज के प्रयोग में कमी या पेपरलेस वर्क।
देखिए, ये हमारे पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आए दिन आप सुनते होंगे कि ये ऑफिस पेपरलेस है, वो ऑफिस पेपरलेस है। आज तो बहुत सारे लेजिस्लेटिव काउंसिल, लेजिस्लेटिव असेंबली भी पेपरलेस होते जा रहे हैं। आपने देखा होगा ने भी इस बार बजट को पेपरलेस ही प्रस्तुत किया था। अब इतने सारे खूबियों के साथ आइए इनकी कमियों पर भी नज़र डालते हैं। सही मायने में ना ये चैप्टर मेंस पेपर के लिहाज से काफ़ी महत्व, जब आप मेंस में प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे ना तो ये बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगा। खैर, आइए देखते हैं limitation of computer. Limitation of computer या computer की सीमाएं क्या हो सकती है, आइए समझते हैं। तो सबसे पहले बुद्धिहीन या नो माइंड। आप यही सोच रहे होंगे कि अभी हमने computer की इतनी सारी खूबियों की बात की, तो क्या computer के पास बुद्धि नहीं होता है? तो ये बात सही है कि computer के पास बुद्धि नहीं होता है। आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए आपने अलेक्सा को कहा हाय, तो उधर से भी आपको रिप्लाई मिला। फिर आपने कहा मेरे पास दो आम है, अलेक्सा बोलती है ओके सर। अब आपने कहा कि बताओ इन दोनों में से पका हुआ आम कौन है। अब बेचारी अलेक्सा के पास कोई जवाब नहीं होता है। तो बस बात यही है कि computer के पास सोचने और निर्णय लेने की क्षमता नहीं होती है। इसके बाद है खर्चीला या एक्सपेंसिव। देखिए, ये कड़वा सच है कि आज हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, computer की बात करते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करते हैं, लेकिन क्या इनसे रिलेटेड सारे कंपोनेंट या computer का खर्च एक सामान्य व्यक्ति वहन कर सकता है? जवाब बहुत दबे शब्दों में है, नहीं। इसके बाद है वायरस का खतरा या इम्यून टू वायरस। देखिए, ये भी एक काफ़ी गंभीर समस्या है। हम काफ़ी बार सुनते हैं कि डाटा करप्ट हो गया, यूट्यूब, Twitter हैक हो गया, और तो और अभी आपने रसिया यूक्रेन वार में साइबर अटैक का भी जिक्र सुना होगा। तो देखिए, computer पर लगातार वायरस का खतरा बना हुआ रहता है। इनसे कुछ भी परे नहीं है, चाहे इंसान हो या मशीन। आगे है विद्युत पर निर्भरता या डिपेंड्स ऑन इलेक्ट्रिसिटी। माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे ऑन होगा। देखिए, दुनिया के सारे फ़ोन, लैपटॉप, computer या कोई भी विद्युतीय उपकरण अंततः इलेक्ट्रिसिटी पर ही डिपेंडेंट होते हैं। इसके अभाव में ये सक्षम नहीं होते हैं। आइए आगे देखते हैं एप्लीकेशन ऑफ computer या computer के अनुप्रयोग क्या-क्या है। तो पहला है डाटा प्रोसेसिंग। देखिए, डाटा प्रोसेस का मतलब इवोल्यूशन या विकास करना भी होता है। तो computer से हम बड़े से बड़े डाटा को प्रोसेस करके सूचना में बदलते हैं और इन सूचनाओं का प्रयोग लगभग सभी क्षेत्रों में होता है। आगे है एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन। देखिए, प्रोसेस किए हुए सूचना को त्वरित माध्यम से आदान प्रदान किया जाता है। हम एक सेकंड में कोई सूचना विदेश भेज देते हैं या वहाँ से प्राप्त कर लेते हैं और ये सब संभव हो पाता है computer और इंटरनेट के माध्यम से। अब विशेष बात यह है कि computer और इंटरनेट के दोनों के विकास से संभव हुई यह क्रांति आज के परिवेश में इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इन्हें सूचना का राजमार्ग या इंफॉर्मेशन हाईवे भी कहा जाता है।
इन सब के अलावा computer का प्रयोग हम शिक्षा हो, अनुसंधान हो, रेलवे, वायुयान या जलयान इत्यादि का परिचालन हो, बैंकिंग क्षेत्र हो, चिकित्सा, रक्षा, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी या कोई भी क्षेत्र हो, computer के विकास तथा उपयोग ने इन सभी क्षेत्रों को सरल तथा द्रुतगामी बना दिया है। आइए आगे देखते हैं computer के आने से आखिर क्या-क्या प्रभाव पड़े हैं, यानी कि इम्पैक्ट ऑफ computerization. तो सबसे पहले समय की बचत या टाइम सेविंग। देखिए, आज के इस व्यस्ततम दुनिया में हर व्यक्ति अपना काम जल्द से जल्द करना चाहता है, तो computer का प्रयोग करके आप जटिल से जटिल गणना या मल्टीपल कार्य आसानी से और कम समय में कर सकते हैं। इसके बाद है त्रुटि रहित कार्य या एक्यूरेसी। मैंने आपको कुछ देर पहले ही बताया था कि computer से गलती होने की संभावना लगभग नहीं के बराबर होती है या आपको भरोसेमंद परिणाम देते हैं। आगे है कार्य की गुणवत्ता या क्वालिटी ऑफ वर्क। देखिए, इसे एक उदाहरण से समझते हैं। पहले एक पेंटर साइन बोर्ड लिखने में पाँच से छः घंटे लगाता था और अब क्या है, अब आप फ्लैक्स प्रिंट करने वाले को बोलिए, वो आपको आधे घंटे के अंदर प्रिंट दे देगा। डिजाइन आप जैसा भी बनवा लीजिए, two D, three D, landscape, portrait या कोई भी, गुणवत्ता भी उस पेंटर की तुलना में आपको अच्छी मिलेगी। माफ़ कीजिएगा, मैं उन पेंटरों की आलोचना नहीं कर रहा हूँ, मेरी खुद की हॉबी रही है पेंटिंग करना, लेकिन साहब ये कड़वा सच है कि computer के आने से बहुत कुछ बदलाव आ गए हैं। आगे हम इनके नकारात्मक प्रभाव भी पढ़ेंगे। खैर, इसके बाद है कागज़ के प्रयोग में कमी या पेपरलेस वर्क। देखिए, computerization का अगर कोई सबसे अच्छा लॉन्ग टर्म इफेक्ट हुआ है ना, तो वो यही है। शायद आपको पता नहीं होगा कि computer का प्रयोग नहीं होने से पहले लाखों लाख टन कागज़ की वेस्टेज होती थी। इसके लिए कितने हजारों हजार पेड़ काटे जाते थे। खैर, computer का सभी क्षेत्रों में प्रयोग होना हमारे पर्यावरण के लिहाज से काफ़ी अच्छा है। इसके बाद है बेरोजगारी। देखिए, अभी हम कुछ देर पहले नकारात्मक प्रभाव की बात कर रहे थे ना, वो यही है। बस आप उसी उदाहरण को लेकर देखिए, आज न जाने कितने पेंटर बेरोजगार हो गए। आज उनके कला का कोई सम्मान नहीं करता, या अपने काम के वो जितने पैसे डिजर्व करते हैं ना, computer के आने से अब कोई देना नहीं चाहता है। computer के आने से बहुत सारे क्षेत्रों में पहले जितने लोगों को काम मिलता था ना, अभी उन सब का काम एक अकेला व्यक्ति कर लेता है। इन सब के अलावा साइबर क्राइम भी इसके नकारात्मक प्रभाव का उदाहरण हो सकता है। इस प्रक्रिया के तहत हैकर computer सिस्टम तथा इंटरनेट का प्रयोग करके आर्थिक अपराध या कोई गैर कानूनी कार्यों के लिए उपयोग इसका कर सकता है। शायद इसलिए इस मॉडर्न दुनिया में हमें तकनीकी ज्ञान होना भी बेहद ज़रूरी है। तो आइए देख लेते हैं Computer literacy या computer साक्षरता क्या है।
Computer literacy या computer साक्षरता क्या है, आइए समझते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति है जिसका नाम एक्स है। वह अपने जीवन में सिर्फ एटीएम से पैसा निकालने जानता है या सिर्फ उसे ये पता है कि computer से फ़ोन में ये इमेज या वीडियो कैसे डालते हैं, तो बस वह व्यक्ति computer साक्षर है। computer साक्षरता की सामान्य शब्दों में बस यही परिभाषा है, और अगर आप इस परिभाषा के दायरे से ज़्यादा जानते हैं तो आप End user की श्रेणी में आते हैं। अब Digital devide क्या होता है, आइए इसे भी जान लेते हैं। मान लीजिए एक व्यक्ति है राम, जो computer की सामान्य या वृहत जो भी हो जानकारी रखता है। वहीं दूसरा व्यक्ति है श्याम, जो computer के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानता है। अब इन दोनों के बीच का जो गैप है ना, यही Digital devide है। एक महत्वपूर्ण आंकड़ा है इंटरनेट के उपयोग से संबंधित, आइए इसे देख लेते हैं। आज हम डिजिटल क्रांति की बात कर रहे हैं ना, लेकिन आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि भारत में केवल 30% लोग ही इंटरनेट सेवा का उपयोग करते हैं। वहीं वैश्विक स्तर पर यह आंकड़ा 47% का है। मुझे लगता है शायद हमारे प्रधानमंत्री जी मन की बात इसीलिए रेडियो पर करते हैं ताकि वे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकें। तो आज का lecture आपको कैसा लगा, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।